इस वेडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Windows 10 लैप्टॉप में डेक्स्टॉप पर CD ड्राइव का शॉर्टकट किस तरह बना सकते हैं उसके लिए आपको सबसे पहले इस PC को ओपन करना है यहाँ पर आपको दिखाई देंगा Devices and Drives तो यहाँ पर आपको दिखेंगा DVD RW Drive इसे CD Drive भी बोलते हैं तो आपको इस पर आकर Right Click करना है माउस से और फिर Create Shortcut पर Click कर लेना है उसके बाद आपको कुछ इस तरह दिखाई देंगा यहाँ बोल रहा है वो Do you want the shortcut to be placed on the desktop Instead आपको Yes पर Click करना है और इसे Close कर देना है आप देख सकते हैं Desktop पर CD Drive का shortcut बन गया है झाले